चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं दिन की एक और बड़ी खबर का। Narcotics Control Bureau यानी कि NCB ने Mumbai ड्रग्स मामले में लगातार दूसरे दिन एक्ट्रेस ananya pandey को पूछताछ के लिए समन भेजा है। सुबह 11 बजे अनन्या को NCB ने पूछताछ के लिए बुलाया है। Aryan Khan के साथ अनन्या की कथित व्हाट्सएप चैट्स फिलहाल NCB के रेडार पर है और एजेंसी अनन्या से उन चैट्स को डिकोड करने के लिए सवाल करना चाहती है। गुरुवार को NCB ने अनन्या से करीब दो घंटे से ज्यादा समय तक पूछताछ की थी। इसी दौरान उनके साथ उनके पिता और बॉलीवुड एक्टर चंकी पांडे भी NCB दफ्तर गए थे। आपको बता दें कि NCB पहले ही अनन्या के घर से उसका फोन, लैपटॉप और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक सबूत जब्त कर चुकी है। और ज्यादा जानकारी लेकर हमारे संवाददाता मयूरेश गणपते जुड़ रहे हैं Mumbai से लाइव। मयूरेश, सबसे पहले तो आपसे समझना चाहेंगे, आज सुबह 11 बजे फिर से अनन्या को समन किया गया है NCB द्वारा, मगर कल जो करीब करीब तीन घंटे तक अनन्या की पूछताछ चली थी, उसमें क्या कुछ सवाल पूछे गए थे, क्या ये पता लग पाया है?
बिल्कुल नहीं, NCB ने अभी तक ऑफिशियली उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं किया क्योंकि it's a part of investigation. लेकिन जो जानकारी सामने आ रही है सूत्रों के हवाले से वही है कि ये जो कथित व्हाट्सएप चैट से जो Aryan Khan और, और ananya pandey के बीच में हुए उसको लेके बातचीत हुई थी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो NCB जानना चाहती है, इसलिए फिर से एक बार उसे यानी ananya pandey को NCB दफ्तर में बुलाया गया है। अब यही देखना दिलचस्प होगा कि आज कितने देर तक ये क्वेश्चनिंग चलती है, क्योंकि कल तकरीबन सवा दो घंटे ये क्वेश्चनिंग चली, उसके बाद ananya pandey को छोड़ दिया था। जैसे आपने कहा कि उनके लैपटॉप या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस सीज किए गए हैं, तो इसीलिए किए जाते हैं क्योंकि उसमें से कुछ लीड मिले और उसमें अगर कोई उनको ईमेल पे या फिर और कोई मैसेंजर पे अगर उन्हें कोई लीड मिल जाती है कि जिसमें दिखाई देता है कि Aryan Khan या फिर ananya pandey खुद जो है वो ड्रग्स कंजम्पशन में या ड्रग्स ट्रेड में इन्वॉल्व है, तो वो मामला और मजबूत बन जाता है। दूसरी ऐसी बात है जो हमें पता, हमें हमारे सूत्रों के हवाले से पता चल रही है कि अगर ananya pandey, अगर हम इसको इस पर्सपेक्टिव में देखें कि मंगलवार को Aryan Khan की बेल हियरिंग है, ananya pandey से अभी से पूछताछ हो रही है, अगर ananya pandey की तरफ से या उनके उनके इस इन्वेस्टिगेशन में, उनकी इस पूछताछ में ऐसा कोई सबूत मिल जाता है NCB को कि जिसके चलते वो प्रूव कर सके कि कहीं ना कहीं Aryan Khan भी जो है वो इससे पहले ड्रग्स लेते थे या उसके ड्रग्स के ट्रेड में कहीं ना कहीं वो शामिल थे, तो मंगलवार को जब बेल हियरिंग होगी तो यही मामला उठाकर, यही पॉइंट उठाकर वो NCB जो है वो उनके बेल हियरिंग में या हम कहें बेल हियरिंग के वक्त अपना आ, उसे अपोज कर सकते हैं, उसे आ, मांग कर सकते हैं हाईकोर्ट से कि उसे रिजेक्ट की जाए इस ग्राउंड पे। तो इसलिए फिर से एक बार ananya pandey को बुलाया गया है। अब आज देखना ये दिलचस्प होगा कि आज के क्वेश्चनिंग में क्या ananya pandey की तरफ से ऐसा उन्हें मिलता है कि जिसको आगे बढ़ा के हुए इन्वेस्टिगेट करे और फिर Aryan Khan की बेल हियरिंग को वो मंगलवार को अपोज करे।
जी बिल्कुल, सुबह 11 बजे एक बार फिर से Actor Ananya Pandey NCB के सामने पेश होगी और इस बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी रहेगी। मगर मयूरेश हमारे साथ बने रहिए। इस।